बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं Dining Hour कुछ स्प्रिंकल्स डाल देंगे। ये मैं आपको टेस्ट करके बताती हूँ। हम्म, बहुत ही मज़ेदार। आज मैं आपसे Chocolate Brownies Dessert की Recipe शेयर कर रही हूँ। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगी तो लाल सब्सक्राइब को क्लिक कर दें, साथ में ये जो बेल का आइकॉन है इसको क्लिक कर दें। इसको क्लिक करने से आपको मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले और फ्री में मिल जाएगा। दो अंडों को अलग-अलग तोड़ के एक बाउल में डाल लिया है। इन्हें बीट कर लेंगे। तीन मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कि वॉल्यूम में डबल हो गए हैं। चीनी और मैदे की मेजरमेंट के लिए जो टेबल स्पून मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, यहाँ से यहाँ तक 1.8 इंचज़ या 2 इंचज़ का आप लेंगे तो इंशाल्लाह आपसे भी बेकिंग परफेक्ट होगी। पिसी हुई चीनी या आइसिंग शुगर सात खाने वाले चम्मच। एक मिनट के लिए इसे भी अच्छे से बीट कर लेंगे। इसके साथ इसमें कुकिंग ऑयल आठ खाने वाले चम्मच, घी या मक्खन एक खाने वाला चम्मच। सर्दी के मौसम में ये जम चुका है, रूम टेम्परेचर पे भी इसे थोड़ा मेल्ट कर लेंगे। माइक्रोवेव करने से तकरीबन दो खाने वाले चम्मच बन गया है, इसको शामिल कर देंगे। दही एक खाने वाला चम्मच। फिर से दो मिनट के लिए अच्छे से बीट कर लेंगे। इसको साइड पे रखते हैं। इसके साथ ही मैदा सात खाने वाले चम्मच इस तरह से भर के लिया है। कोको पाउडर तीन खाने वाले चम्मच, बेकिंग पाउडर एक चाय की चम्मच। इन सबको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसे छलनी से छान के डालेंगे। छानने से एयर पास होती है, जिससे केक बहुत ही सॉफ्ट और मॉइस्ट बनेगा। वनीला एसेंस एक चाय की चम्मच। इसे पहले थोड़ा मिक्स कर लेंगे। स्टेज पे इसे ओवर मिक्स नहीं करेंगे क्योंकि ओवर मिक्सिंग से भी केक हार्ड बनता है। बेकिंग पैन को ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। बटर पेपर लगा देंगे। दोबारा से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और फिर से बटर पेपर की एक और लेयर लगा लेंगे।
Baking pan eight by eight inches का है, इसको अच्छी तरह फैला लेंगे। इसको अच्छी तरह से टैप कर लेंगे। टैप करने से एयर बबल्स रिलीज़ होते हैं। एट बाई एट इंचेस में मैंने पहले चॉकलेट पेस्ट्रीज़ की Recipe भी बनाई थी, वो तकरीबन तीन अंडों की थी, क्योंकि मुझे इसमें ज़्यादा ऊंचाई नहीं चाहिए, इसलिए मैं इसमें दो अंडों वाला केक ही बेक कर रही हूँ। इलेक्ट्रिक ओवन को 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे प्री हीट कर लिया है और दो छोटे बाउल्स में पानी डाल के रखा है। पानी से स्टीम बनेगी, जिससे केक बहुत ही इंशाल्लाह सॉफ्ट बनेगा। केक को सेंटर वाली ग्रिल पे रख देंगे और बेक कर लेंगे। बीस मिनट हो चुके हैं, केक को चेक कर लेते हैं। ये बिल्कुल साफ आई है, केक बेक हो गया है। केक को रैक के ऊपर खुला नहीं छोड़ेंगे, इससे केक हार्ड हो जाता है। इसको किचन टॉवल से कवर कर दिया है और ढक्कन से कवर कर देंगे। इस प्रोसेस से जब केक अपनी हीट में ठंडा होगा तो इंशाल्लाह बहुत ही सॉफ्ट रहेगा। यहाँ तक अगर आपसे केक हॉट बेक हो गया है तो वो भी बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। एक कप हैवी व्हिप क्रीम ले लेंगे और इसे बीट कर लेंगे। अगर आपके जहन में ये क्वेश्चन है कि कौन सी व्हिप क्रीम इस्तेमाल की है और इसको व्हिप किस तरह करना है, तो इससे रिलेटेड वीडियो मैं ऑलरेडी पहले अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आप इससे मतलब जानना चाहते हैं तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। एक घंटा हो चुका है, केक को बाहर निकालेंगे, बटर पेपर को अलग कर लेंगे। केक को सर्विंग डिश के हिसाब से कटिंग कर लेंगे। केक को डिश में सेट कर लेंगे। केक के ऊपर की सतह पे इस तरह से सुराख कर देंगे ताकि दूध इसमें एब्जॉर्ब हो सके। एक कप दूध में एक चम्मच चीनी शामिल करेंगे और अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और दोनों के ऊपर थोड़ी-थोड़ी मिकदार में दूध डालते हुए अच्छी तरह से सोक कर देंगे। नीम गर्म दूध लिया है, व्हिप क्रीम लेंगे और इसके ऊपर की सतह पे अच्छी तरह से कवर कर देंगे। कॉर्नर्स की तरफ भी अच्छी तरह फैला देंगे। इस तरह से करते हुए किनारे तक ला के यूं छोड़ देंगे और किनारों से इस तरह से साफ कर लेंगे। इसी तरह दूसरी डिश पे भी क्रीम को अप्लाई कर लेंगे। इस तरह से दोनों पे क्रीम लगा ली है। 200 ग्राम की कुकिंग चॉकलेट ले ली है, इसमें से हाफ को हम यूज़ करेंगे। चॉकलेट को क्रश कर लिया है।
इसमें आठ खाने वाले चम्मच कुकिंग ऑयल शामिल कर देंगे। चॉकलेट को दो मिनट के लिए माइक्रोवेव कर लिया है। इसको इतना मिक्स करेंगे कि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। और एक और अहम पॉइंट कि जब ये बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे आ जाएगी तब हम क्रीम के ऊपर इसे स्प्रेड करेंगे। और चॉकलेट डालने से पहले ये भी मेक श्योर कर लेंगे कि क्रीम हल्की सी भी ठंडी ना हो, क्योंकि जैसे ही ठंडी क्रीम के ऊपर चॉकलेट डालेंगे वहीं पे ये जमने लग जाएगी और फैल नहीं पाएगी। चॉकलेट को इस पर स्प्रेड कर देंगे। कुछ स्प्रिंकल्स डाल देंगे। किचन में रखे रखे ही बहुत अच्छे से जम गया है। मीन्स फ्रिज में रखने की भी ज़रूरत नहीं हुई, तकरीबन किचन में रैक पे ही रखे रखे तकरीबन चार घंटे के अंदर चॉकलेट बहुत अच्छे से सेट हो गई है। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। इसके बगैर आपको मेरी यहाँ नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिल पाएगा। लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।